चलिए आपको सीधे लिए चलते हैं प्रदेश भाजपा की वर्चुअल रैली में।
बड़े करीब से देखा हमने ऐसे कार्यकर्ताओं को जिन्होंने चालीस हजार पचास हजार रुपए दे दे के दूर दूर से कार्यकर्ता जो फंसे हुए थे उनको वापस लाने का काम किया। कभी ये नहीं कहा कि पैसा कहां से आएगा, पैसा आया, उन्होंने उसको इस्तेमाल किया और उन्होंने लोगों को बहुत दूर तक ले जाने का काम किया। मैं उन सबके सामने नतमस्तक हूं, उन कार्यकर्ताओं को आपने मोटिवेट किया अध्यक्ष जी, और आज आपकी वजह से जो मूवमेंट हुआ है राजस्थान के अंदर, मैं तो समझती हूं, और इसीलिए रोज सुनने को आता है कांग्रेस वाले सुन, अरे बीजेपी वाले क्या कर रहे हैं, तो कुछ होने वाला नहीं है, कुछ कर नहीं पाए हैं। परंतु वो इसलिए कहते हैं क्योंकि उनको मालूम है कि लाखों की संख्या में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने गले से लगाने का काम किया ऐसे लोगों को जो लोग संकट से गुजर रहे थे, जो काम कई जगह पे उनको करना चाहिए था वो नहीं कर पाए, वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने करके दिखाया। इसलिए उनके सामने सिर झुकाने का काम हम आज करना चाहेंगे। मैं उन बीस वीर सैनिकों को भी नमन करना चाहती हूं आज, वो जरूरी है क्योंकि पढ़ते हैं, सुनते हैं, परंतु आपको मालूम है कि शहादत देने वाले लोग, उनको तो सब याद करते ही हैं, आज ही नहीं वो बहुत दिनों तक आने वाले समय में भी लोग उनको याद करेंगे। आज हम सब की ओर से मैं श्रद्धांजलि फिर से अर्पित करना चाहूंगी उन बीस वीर सैनिकों को जिन्होंने चीन की सेना को टक्कर दी और मातृभूमि की रक्षा करने में शहीद हो गए। उन सबको नमन करना चाहती हूं हम सबकी ओर से, और सबको याद भी दिलाना चाहती हूं कि हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जिनका नाम पूरे दुनिया के अंदर लोग मानते हैं। कल ही उनका उनकी बात सुनी और मैं आपको सबको ध्यान दिलाना चाहती हूं कि पुलवामा में नहीं छोड़ा तो आने वाले समय के अंदर इनको भी नहीं।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A one T V news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।